हेलो लेडीज़, कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसी 12 बातें बताने वाली हूँ जो अगर आप जान लेंगे तो आपको अपने बच्चे की केयर में कोई भी परेशानी नहीं आएगी और कोई भी मिस्टेक, मतलब कोई भी गलती से मिस्टेक भी आपसे नहीं होगी। 12 ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इस वीडियो में, तो ध्यान से देखिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि एक एक बात बहुत काम आने वाली है आपके। तो फ्रेंड्स, वीडियो आप सभी के लिए हमेशा की तरह हेल्पफुल है, तो वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से देखें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटे है उसको भी जरूर दबा लें। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स, कई घरों में होता है ना कि बेबी होता है लेकिन कोई बताने वाला नहीं होता है और ना ही कोई अदर केयर के लिए होता है। बहुत से ऐसे घर हैं जिनमें हस्बैंड वाइफ ही साथ रहते हैं, वो ही अपने बेबी की केयर करते हैं, तो उनको ज़्यादा नॉलेज नहीं होती है। तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, इस वीडियो में 12 ऐसी मेन मेन बातें मैं आपको बताने वाली हूँ जिससे आपको किसी और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही किसी से पूछने की ज़रूरत पड़ेगी। और अगर कोई भी बात मुझसे इस वीडियो में छूट जाती है तो आप मुझे कॉमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उस पर भी एक सेपरेट वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगी। सबसे पहली चीज़ जो फ्रेंड्स आपको ध्यान रखनी है वो है अपनी बेबी की साफ़ सफाई। बेबी की हाइजीन पर आपको स्पेशली ध्यान देना है। अब साफ़ सफाई पूरी बॉडी की तो है ही, साथ में बच्चे के प्राइवेट पार्ट की भी साफ़ सफाई का आपको ध्यान देना चाहिए। चाहे लड़की हो या लड़का हो, आपको अपने बच्चे की प्राइवेट पार्ट को अच्छे से क्लीन रखना चाहिए। ठीक है, गर्ल के प्राइवेट पार्ट को जैसे कि आप चारों तरफ से क्लीन रखें, आप जैसे कि उसके लिए बेड वाइप्स का यूज़ कर सकती हैं, जो गीले वाले वाइप्स आते हैं ना, वो उनका आप यूज़ कर सकती हैं। बेबी बॉय के प्राइवेट पार्ट को भी अच्छे से क्लीन करना ज़रूरी होता है, क्योंकि फिर क्या होता है कि बच्चे की सुसु में ब्लॉकेज आ जाते हैं, बच्चा फिर सुसु मतलब बच्चा यूरिन पास नहीं कर पाता है। इसीलिए बेबी बॉय का जो प्राइवेट पार्ट होता है उसकी स्किन को हल्का सा नीचे करके और चारों तरफ पार्ट्स को अच्छे से क्लीन करना चाहिए और उस पर कोकोनट ऑयल लगा देना चाहिए। तो इससे क्या होता है, बच्चे का प्राइवेट पार्ट क्लीन रहता है। और नहाते टाइम भी बच्चे के प्राइवेट पार्ट मतलब सुसु पर पानी डालना चाहिए, जिससे कि बच्चे का प्राइवेट पार्ट अच्छे से क्लीन हो जाए। और बच्चे की बॉडी की क्लीनिंग पर भी आपको ध्यान देना चाहिए। बच्चे की नोज़, आईज, अंडर आर्म्स, जहाँ भी कट्स होते हैं बच्चे के, वहाँ पर आपको अच्छे से क्लीन करना चाहिए। आप बेड वाइप्स का यूज़ कर सकती हैं, नहाते टाइम आप अच्छे से क्लीन कर सकती हैं। जिस दिन बच्चे को नहाना नहीं है तो आप वाइप्स वगैरह से भी अच्छे से बच्चे को क्लीन कर सकती हैं। दूसरी चीज़, बच्चे को गोद में लेने का तरीका भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए, क्योंकि फर्स्ट टाइम जो मॉम बनती है उनको पता नहीं होता है।
तो आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले तो अपने बच्चे के सर के नीचे एक हाथ लगाना चाहिए और दूसरा हाथ बच्चे की जो रीढ़ की हड्डी होती है उस पर लगाना चाहिए। मतलब बच्चे की रीढ़ की हड्डी को भी आपको सपोर्ट देना है और बच्चे के नेक को भी सपोर्ट देना है, क्योंकि ये दोनों ही चीज़ें बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं न्यूबॉर्न बेबी में। तो आपको बच्चे को होल्ड करने का तरीका अच्छे से आना चाहिए। तो एक आप नेक पर लगाइए, दूसरा बच्चे की रीढ़ की हड्डी के नीचे लगाइए, बम के नीचे, और बच्चे को फिर आप गोद में लीजिए। ठीक है, इस तरीके से आपको करना चाहिए। और माँ को अपने बच्चे को सीने से ज़रूर लगाना चाहिए, क्योंकि जब बच्चा माँ के सीने से लगता है तो अपने आप को बहुत ज़्यादा सेफ फील करता है, बच्चे को बहुत रिलैक्स मिलता है, बच्चा उस टाइम सो भी जाता है। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा बेबी को अपने चेस्ट से लगाना चाहिए, बच्चे की पीठ को अच्छे से सहलाना चाहिए और थपकी देना चाहिए। ये आपको बच्चे को फीड कराने के बाद तो करना ही करना है। ऐसे भी जब आपका बेबी रो रहा है या कुछ भी कर रहा है तो आप अपने बच्चे को चेस्ट पर लगाइए और उसको हल्के हल्के हाथों से सहलाइए, वो चुप हो जाएगा बच्चा और अपने आप को एक कंफर्ट जोन में फील करेगा। इसके बाद तीसरी चीज़, जैसे कि हम होते हैं ना कि बेबी को गोद में लिटा लेते हैं और उसको गोदी में ही हम हिलाते हैं, ये आपको नहीं करना चाहिए अपने न्यूबॉर्न बेबी के। न्यूबॉर्न बेबी बहुत ज़्यादा छोटा है, ज़्यादा उसको हिलाना डुलाना नहीं चाहिए। ऐसा करने से अच्छा है कि आप बच्चे को अपनी चेस्ट से लगा लीजिए और वॉकिंग कीजिए, तो इससे भी बच्चे को बहुत अच्छा फील होता है और बच्चा अगर रो रहा होता है तो चुप हो जाता है। चौथी बात आपको ध्यान रखनी चाहिए कि बच्चे को कभी भी हवा में नहीं उछालना चाहिए। बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा होता है, अपनी नेक को होल्ड नहीं कर पाता है, बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होता है, इसीलिए बेबी को आपको हवा में नहीं उछालना चाहिए। आपका बेबी बड़ा भी हो जाए, 6 मंथ, 8 मंथ, 9 मंथ, तब भी आपको बेबी को हवा में नहीं उछालना चाहिए। इसके बाद आपको अपने बच्चे से ज़्यादा से ज़्यादा बात करनी चाहिए, जैसे कि गोदी में लिटा के आप जैसे उस बच्चे को सुला रही हैं या बच्चा नीचे लेटा हुआ है या फिर बच्चा जैसे कि बेड पर लेटा हुआ है, तो आप बच्चे को बैठकर बच्चे से बातें करें तो बच्चे और आपके बीच बहुत अच्छी बॉन्डिंग बनती है। बच्चा आपकी आवाज़ समझता है, आपको समझता है और बच्चे को अच्छा फील होता है। इसके बाद नेक्स्ट चीज़, छठवीं चीज़ जो है वो है कि बच्चा जो आपसे कहना चाहता है उसको आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब बच्चा बोल तो सकता नहीं है जो आपको बोल के बता दे, आपको समझना है उस चीज़ को। पहली बात ये समझना है कि जैसे कि आपका बच्चा हर 2 घंटे में भूखा हो सकता है, आपको अपने न्यूबॉर्न बेबी को हर 1.5 से 2 घंटे में ब्रेस्ट फीड कराना है। बच्चा अगर सो रहा है तो भी बच्चे को आपको हल्का सा जगाना है। आप पैर पर, पैर जैसे कि आप फुट पर इस तरीके से कर सकते हैं, बच्चे के कान के पीछे गुदगुदी कर सकते हैं, तो बच्चा इससे क्या है, जग जाता है। फिर आप जगा के उसको फीड कराइए, बच्चा फिर सो जाएगा। दूसरी चीज़ जो बच्चे की ज़रूरत को आपको जानना है वो है बच्चे की नींद। जैसे कि न्यूबॉर्न बेबी होता है तो 16 से 20 घंटे की नींद लेना बच्चे के लिए ज़रूरी होता है, क्योंकि उसका एहसास अभी वही चल रहा होता है कि वो अपनी माँ के गर्भ में है।
इसीलिए न्यूबॉर्न बेबी आपका 16 से 20 घंटे की नींद ले सकता है। इसलिए बच्चे को सोने दें। आप ये नहीं बहुत सो रहा है, क्यों सो रहा है, इसको जगाओ, इसको खिलाओ, ऐसा कुछ नहीं करना है आपको। न्यूबॉर्न बेबी है तो इतना तो वो सोएगा ही, अभी 1 से 2 महीने तक उसके साथ अभी ऐसे ही रहेगा। इसलिए बच्चे की नींद में भी आपको डिस्टर्ब ज़्यादा नहीं करना चाहिए। ओनली ब्रेस्ट फीडिंग के लिए ही बच्चे को उठाना चाहिए, बाकी टाइम में आपको बच्चे को नहीं उठाना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट बात, मतलब कि सातवीं बात जो है, बच्चे को नहलाना। तो फ्रेंड, जब तक आपके बच्चे की जो अम्बिलिकल कॉर्ड होती है, मतलब जो गर्भनाल होती है नाभि में जो लगी होती है, वो नहीं गिर जाती, तब तक आपको अपने बच्चे को नहीं नहलाना चाहिए। आप तब तक अपने बच्चे को ऐसे ही स्पंज कर सकते हैं, वाइप से बच्चे की बॉडी को या फेस को, बच्चे के प्राइवेट पार्ट को क्लीन कर सकते हैं। इसके बाद आठवीं चीज़ जो है वो है बच्चे की गर्भनाल की देखभाल। जब तक बच्चे की गर्भनाल अच्छे तरीके से सूख कर नहीं गिर जाती, तब तक आपको अपने बच्चे की गर्भनाल की देखभाल करनी चाहिए। गर्भनाल की देखभाल आपको कैसे करनी है कि उसको गीला नहीं होने देना है जब तक वो गिरे नहीं। गीला अगर होगी तो अंदर से उसमें गलाव आएगा, ब्लड भी निकलेगा और बच्चे की गर्भनाल जल्दी नहीं सूखेगी, बच्चे की गर्भनाल सूखने में दिक्कत आएगी और बच्चे को दर्द भी फील होगा। इसीलिए आपको ध्यान देना है बच्चे की गर्भनाल जब तक गिरे नहीं उसको गीला नहीं होने देना है। और डॉक्टर जो आपको एक पाउडर देते हैं बच्चे की गर्भनाल पर लगाने के लिए, वो भी आपको टाइम टू टाइम बच्चे की गर्भनाल पर लगाते रहना चाहिए, जिससे कि बच्चे की गर्भनाल जल्दी जल्दी सूख जाए और अपने आप ही गिर जाए। और गलती से कपड़े वपड़े पहनाते टाइम बच्चे की गर्भनाल खींचनी नहीं चाहिए, क्योंकि इससे फिर बच्चे को तकलीफ होगी। इस बात का आप ध्यान रखें। इसके बाद 10वीं चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है कि बच्चे को हमेशा साफ़ सुथरी जगह में ही आपको रखना चाहिए। बच्चे के जो बिस्तर हैं वो क्लीन होने चाहिए, बच्चे के जो कपड़े हैं वो भी क्लीन होने चाहिए। जैसे कि बच्चा पॉटी कर रहा है और आपको उसको तुरंत चेंज कर देना चाहिए उन कपड़ों को। बच्चे ने सूसू किया तब भी आपको कपड़ों को चेंज कर देना चाहिए, नहीं वही कपड़े हैं और आप उनको सुखाकर वही यूज़ कर रही हैं। सुसु या पॉटी के कपड़े आपको बार बार सुखाकर यूज़ नहीं करने चाहिए, उनको अच्छे तरीके से वॉश करने चाहिए डिटॉल वगैरह में, जिससे कि उनमें बैक्टीरिया ना रहे, वो मतलब बिल्कुल बैक्टीरिया फ्री रहे और बच्चे को इन्फेक्शन का डर भी ना रहे। इसके बाद 11वीं चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो है कि बच्चे को सही कपड़े आपको पहनानी है मौसम के अकॉर्डिंग। जैसे कई बार होता है ना कि कुछ लोग क्या करते हैं, गर्मियों में भी बच्चे को इतने सारे कपड़े पहना देते हैं। बच्चे क्या करता है फिर क्या होता है कि बच्चे की बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है, बच्चे को फीवर आने लगता है और बच्चा भी अपने आप को सफोकेशन फील करता है। इसीलिए बच्चे को मौसम के अकॉर्डिंग ही कपड़े पहनाने चाहिए। अगर गर्मी है तो सॉफ्ट कॉटन के कपड़े बच्चे को पहनाने चाहिए, जितने ज़्यादा मुलायम हो सके उतने कपड़े पहनाने चाहिए। और ठंडी है तो बच्चे को आप कपड़े फिर पहनाइए, इनर डालिए, हाफ स्वेटर डालिए, अंदर से गर्म कपड़े डालिए, ये सारी चीज़ें हैं। बच्चे को कैप पहनाइए, सॉक्स पहनाइए, इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो मौसम के अकॉर्डिंग ही बच्चे को कपड़े पहनाएं। बच्चे को और ये कपड़े भी नहीं, बच्चे को जैसे कि चुभने वाले भारी भरकम कपड़े, जो जड़े हुए कपड़े, इस तरीके के बच्चे को कपड़े नहीं पहनाने चाहिए। सॉफ्ट कॉटन के लाइट वेट कपड़े ही बच्चे को पहनाने चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ जो है वो है बच्चे को कभी भी आपको अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। जैसे कि बच्चा जब तक बच्चा 6 महीने का है तब तक बच्चे को 1 मिनट के लिए भी अकेला ना छोड़ें। बच्चा डर जाता है, ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है, चौंक जाता है। इसके लिए आपको कौन से टिप्स अपनाने चाहिए, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, नहीं अगर नहीं आया है तो आ जाएगा चैनल पे, आप वो वीडियो देख सकते हैं। इसके बाद लास्ट इंपॉर्टेंट चीज़, आपको अपनी डाइट पर ध्यान रखना है, क्योंकि जब आप एक हेल्दी डाइट फॉलो करेंगे तो आपके जरिए वो न्यूट्रिशन, मतलब आपके ब्रेस्ट मिल्क के जरिए वो न्यूट्रिशन बच्चे तक पहुंचेंगे, जो कि बच्चे की डेवलपमेंट में हेल्प करेंगे। इसीलिए अपनी एक प्रॉपर डाइट फॉलो करें। डाइट से रिलेटेड भी मैंने चैनल पर वीडियो बनाया हुआ है, आप वो भी जाके देख सकते हैं। तो बस फ्रेंड्स, ये ऐसी बातें हैं जो आपको अपने न्यूबॉर्न के साथ ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए, जिससे कि आपको अपने बच्चे की केयर में कोई भी गलती ना हो। तो बस फ्रेंड्स, मिलते हैं आप सबसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye.